दोस्तों, आज मैं आपसे बात करने वाला हूं मीशो के बारे में। मीशो ऐप क्या है, मीशो से आप किस तरह से पैसे कमा सकते हैं, मीशो ऐप कैसे यूज करेंगे और मीशो का फुल रिव्यू आपको इस वीडियो में दूंगा, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि मीशो एक रीसेलिंग ऐप है जिसके थ्रू आप मीशो पर मौजूद प्रोडक्ट को सेल करके अच्छा इनकम जनरेट कर सकते हैं और बहुत ही आसानी से आप इसको यूज कर सकते हैं। मीशो को यूज करना बहुत ही आसान है। मीशो को यूज करने के लिए आपको डायरेक्टली मीशो को डाउनलोड करना है और अपने फोन नंबर से इसके ऊपर साइन अप करना है और साइन अप करने के बाद आपने रेफरल कोड डालना है जो कि आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। ये रेफरल कोड यूज करेंगे तो आपको नेक्स्ट ऑर्डर पे टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। इस तरह से आप साइन अप करने के बाद यहाँ पर प्रोडक्ट हैं उनको शेयर करेंगे कस्टमर के पास या अपने फ्रेंड फैमिली के पास, और उनमें से जो भी प्रोडक्ट आपके कस्टमर्स बाय करने के लिए कहते हैं उनका एड्रेस लेके आपने डायरेक्टली क्या करना है, ऑर्डर प्लेस कर देना है और मीशो के डिलीवरी बॉय कस्टमर तक प्रोडक्ट पहुंचाएंगे और आपका जो मार्जिन है आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा और बैंक अकाउंट डिटेल्स आपके मीशो जो आपने अकाउंट बनाया है मीशो का उसके अंदर डल जाती हैं और वहां पर आपकी जो भी डिटेल डलती हैं उन डिटेल्स से फैच होके यहाँ पर आपके जो रिकॉर्ड है वो आपका यहाँ से जो भी आपकी अमाउंट बनती है वो आपको मिल जाती है हर मंगलवार को। यानी कि जो भी मंगलवार आने वाला होगा, जैसे कि आपका प्रोडक्ट डिलीवर होगा, रिटर्न पॉलिसी खत्म होगी और आपका जो प्राइस है, आपका जो अमाउंट है वो आपको मिल जाएगा। इस तरह से बहुत ही आसानी से आप मीशो के थ्रू अर्न कर सकते हैं। तो ज़्यादा देर न करते हुए शुरुआत करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राघव त्रिपाठी और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल जिसका नाम है मेक इन हिंदी। आइए शुरुआत करते हैं और आपको डिटेल में बताते हैं कि कैसे आप मीशो ऐप का यूज करेंगे।
मीशो ऐप को यूज़ करने के लिए और मीशो ऐप से पैसा कमाने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना होगा, मीशो ऐप को डाउनलोड करना होगा। उसके लिए आपको क्या करना है, जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके थोड़े से नीचे जाना है। उस तरह से अब आप मैं आपको बता देता हूँ, जैसे आपके सामने इस तरह की कुछ वीडियो आ रही है, यहाँ पर आप राइट साइड में एक आपको साइन दिख रहा है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपको डिस्क्रिप्शन आपके सामने आ जाता है। नहीं तो आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो डिस्क्रिप्शन आ जाएगा और डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया है, जैसे कि आप देख सकते हैं डाउनलोड फ्रॉम this link. इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आप रीडायरेक्ट हो जाते हैं प्ले स्टोर में, जहां से आपको इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है गाइस। और जैसे ही यह ऐप इंस्टॉल हो जाती है, मैं आपको साइन अप प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे आप इसके ऊपर साइन अप करेंगे, कैसे हम बहुत ही आसानी से इसके थ्रू रीसेलिंग करके अच्छा इनकम जनरेट कर सकते हैं गाइस।
तो ये ऐप इंस्टॉल हो चुकी है। अब हमें इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद हमें इसके अंदर एक वैलिड फ़ोन नंबर जो कि भारत का होना चाहिए वो हमें डालना होगा। यहाँ पर हमने सिलेक्ट करना है मेल फीमेल जो भी आप हैं वो सिलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद आपकी जो ऐप है वो ओपन हो जाती है। तो सबसे लास्ट ऑप्शन में आप नीचे की तरफ देख सकते हैं अकाउंट ऑप्शन है, वहाँ पर हमें जाना होगा और सबसे ऊपर ऑप्शन चूज़ करना है साइन अप। इसके ऊपर जब हम चूज़ करेंगे तो हमें यहाँ पर अपना नंबर डालना होगा। तो नंबर डालने के लिए यहाँ पर ऑप्शन दिया जाता है फ़ोन नंबर डालने का, जो आपको एक वैलिड नंबर डालना होगा। तो मैं यहाँ पर नंबर डाल देता हूँ और नंबर डालने के बाद आपने क्लिक करना है सेंड ओटीपी पर। ओटीपी आपके नंबर पर जा चुका होगा। वन टाइम पासवर्ड जो आपके नंबर पर आएगा वो आपने इसके अंदर इंसर्ट कर देना है। जैसे कि नंबर आ चुका है और ये आपने डालने के बाद वेरीफाई पर क्लिक करना है और आपका जो अकाउंट है सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगा। अब आपको इस मीशो यूज़र आपको लिखा आ रहा है, इसको चेंज करना है, यानी कि अपनी प्रोफाइल को चेंज करना चाहते हैं तो सबसे ऊपर आपको ऑप्शन दिख रहा है राइट साइड की तरफ एडिट प्रोफाइल, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है और इसके ऊपर क्लिक करके आप यहाँ पर सारी की सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। फुल नेम, अपना नेम डाल सकते हैं, ऐड पिक्चर यानी कि आप पिक्चर ऐड कर सकते हैं, अपनी फ़ोटो लगा सकते हैं या किसी अपने बिजनेस की फ़ोटो लगा सकते हैं। साथ में आपको नीचे की तरफ ईमेल आईडी का ऑप्शन है वो आप डाल सकते हैं, जेंडर आप सिलेक्ट कर सकते हैं यहाँ से। उसके साथ साथ यहाँ पर अपने बारे में या अपने बिजनेस के बारे में डाल सकते हैं, ऑक्यूपेशन डाल सकते हैं, यहाँ पर जो भी आप हैं, जो भी आप वर्क है वो आप डाल सकते हैं। अपना बिजनेस नेम आप यहाँ पर डाल सकते हैं, पिन कोड डाल सकते हैं, सिटी डाल सकते हैं और उसके साथ साथ स्टेट का ऑप्शन दिया गया है वो डालकर आप यहाँ पर सेव कर सकते हैं। तो आपकी जो प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन है वो बहुत ही आसानी से यहाँ पर सेव हो जाएगी। उसके साथ साथ आपको अदर इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन है, वहाँ पर आप डेट ऑफ बर्थ आप डाल सकते हैं, अपना मैरिटल स्टेटस डाल तक, डाल सकते हैं, नंबर ऑफ किड्स डाल सकते हैं, एजुकेशन, मंथली इनकम, ये चीज़ें आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। उसके साथ साथ ऐड एजुकेशन का ऑप्शन है, जो प्लस का साइन है उसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हम एजुकेशन ऐड कर सकते हैं। ऐसे ही प्लस साइन पे ऐड करके हम यहाँ पर ऐड अ वर्क प्लेस, जो आपका वर्क प्लेस है वो ऐड कर सकते हैं। उसके साथ साथ लास्ट में हमें सेटिंग का ऑप्शन दिया जाता है, जहाँ पर हमें ये चीज़ दी जाती है कि शो माई विश लिस्ट, अगर आपका विश लिस्ट जो है वो आपको शो कराना है तो आप यहाँ पर शो कर सकते हैं, या फिर show shared catalogue, shared catalogue अगर आप शो कराना चाहते हैं तो इसको आप ऑन रखिए। ये फीचर्स मैं आपको बाद में बताऊंगा, ये बहुत ही यूजफुल फीचर्स हैं। अब हम बैक ऑप्शन पे चलते हैं, उसके बाद फिर से बैक ऑप्शन पे चलते हैं। अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये जो ऑप्शंस हैं, अकाउंट ऑप्शंस हैं, वो कॉल अस सबसे इम्पॉर्टेंट ऑप्शन रहता है कॉल अस का, जो कि आप अपने किसी भी प्रॉब्लम, किसी तरह की आपको प्रॉब्लम आती है मीशो के साथ, कोई भी आपका प्रोडक्ट डिलीवर नहीं हो रहा है या कोई भी दिक्कत आपको आती है, तो आप कॉल अस इस नंबर पे कॉल करके डायरेक्टली आप मीशो के कस्टमर केयर है ये, इसके ऊपर आप बात कर सकते हैं। अब सेकंड ऑप्शन आता है माई बैंक डिटेल्स का। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट फेज़ आता है यहाँ पर मीशो ऐप के अंदर। बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस रहते हैं कि सर हम यहाँ पर अकाउंट नंबर डाल देंगे तो ये हंड्रेड परसेंट हमारा सेफ रहेगा या नहीं। तो मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो अकाउंट नंबर है वो मीशो के ऊपर इंसर्ट हो रहा है, यानी कि मीशो ऐप के ऊपर आप डाल रहे हैं, किसी फ्रॉड को या किसी को नहीं दे रहे हैं आप, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर आप नंबर डालेंगे तो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट यहाँ पर सेफ रहेगा, क्योंकि आप किसी एक ट्रस्टेड ऐप को यहाँ पर अकाउंट नंबर और कंफर्म अकाउंट नंबर अपना दे रहे हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, अकाउंट नंबर डालना है। उसके बाद आपको कंफर्म अकाउंट नंबर, यानी कि आपने दोबारा से यहाँ पर अपना सेम अकाउंट नंबर डाल देना है। और उसके बाद अकाउंट होल्डर नेम, यानी कि जिसके नाम पर अकाउंट है वो आपने डालना है। और आईएफएससी कोड, यानी कि आईएफएससी कोड आपकी पासबुक के ऊपर होगा, नहीं तो आप ऑनलाइन सर्च करके डाल सकते हैं। अपने बैंक का नाम डालिए और आपका एड्रेस डालिए, जो बैंक का एड्रेस है, उसके बाद आपको आईएफएससी कोड मिल जाता है। और उस आईएफएससी कोड को बिल्कुल ध्यान से डालिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम रहती है कि वो क्या करते हैं, ओ का ज़ीरो बनाते हैं या ज़ीरो का ओ बना देते हैं, या फिर स्पेसिस के प्रॉब्लम रहते हैं कि स्पेस उन्होंने डाल दिया तो यहाँ पर इंसर्ट नहीं होगा, आपको कोई भी स्पेस नहीं डालना है। उसके बाद डालने के बाद आपने सबमिट पर क्लिक करना है और आपकी बैंक डिटेल्स सक्सेसफुली यहाँ पर सेव हो जाएंगी। उसके साथ साथ एक ऑप्शन और दिया जाता है ऐड पासबुक, सबसे ऊपर वाला ऑप्शन है, जहाँ पर आप पासबुक की फ़ोटो या फिर चेक फ़ोटो आप यहाँ पर डाल सकते हैं और सबमिट पर क्लिक कर सकते हैं, तो आपकी बैंक डिटेल्स बहुत ही आसानी से यहाँ पर डल जाएंगी। अब सेकंड ऑप्शन पे आते हैं हम, माई शेयर्ड कैटलॉग, जो कि मैं आपको बता रहा था कि बहुत ही ज़रूरी फीचर है कि जो भी प्रोडक्ट आप अपने कस्टमर के साथ शेयर करते हैं वो प्रोडक्ट आप कहाँ देख पाएंगे, फिर तो वो प्रोडक्ट इधर उधर हो जाएगा, तो उस प्रोडक्ट को हम देख पाएंगे माई शेयर्ड कैटलॉग में। यानी कि जो भी प्रोडक्ट आप मीशो के जो भी प्रोडक्ट्स हैं उनको किसी को भी शेयर करेंगे तो आप यहाँ पर माई शेयर्ड कैटलॉग में उन प्रोडक्ट्स को देख पाएंगे। अब आपका ऑप्शन आता है माई पेमेंट्स का। माई पेमेंट्स में आपकी वो पेमेंट्स आती हैं जो आपको मिली हैं, यानी कि जो पेमेंट्स रिलीज़ हो चुकी हैं, जो पेमेंट आपके अकाउंट में आ चुकी हैं, वो पेमेंट्स आपको यहाँ पर दिखाई देंगी। तो जो पेमेंट्स हैं वो कैसे आती हैं मैं आपको बता देता हूँ। पेमेंट्स जो रहती हैं वो मीशो के थ्रू आती हैं और मीशो जो आपको पेमेंट्स भेजता है वो हर मंगलवार को पेमेंट भेजता है। जैसे ही आपकी पेमेंट बनती है, जितनी भी पेमेंट बनती है वो हर मंगलवार को आपके अकाउंट में आ जाती है। अब अब इसके बाद ऑप्शन रहता है रेफ़र एंड अर्न का। ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है मीशो की तरफ से। आप किसी फ्रेंड को रेफ़र करते हैं और रेफ़र करने के बाद अगर वो वहाँ से आपके रेफरल के थ्रू वहाँ पर डाउनलोड कर लेता है ऐप को और ऐप डाउनलोड करने के बाद वो यूज़ करता है और परचेज़ करता है प्रोडक्ट्स को, तो उसका सेल्स का परसेंटेज आपको मिलता है। वो आपको फर्स्ट थ्री ऑर्डर पे पच्चीस परसेंट मिलता है, ऐसे आगे आगे मिलता जाता है। इस तरह से आप पचास हज़ार से भी ज़्यादा प्रति महीना कमा सकते हैं, आप जितने ज़्यादा रेफरल करें। और रेफरल ही ज़रूरी नहीं है, अगर आप रेफरल करते हैं और आपका जो फ्रेंड है वो कुछ भी परचेज़ नहीं करता है तो आपको कोई भी इनकम नहीं होगी। तो इस तरह से आप यहाँ पर रेफ़र करिए, ज़्यादा से ज़्यादा रेफ़र करेंगे तो अपने फ्रेंड्स से आप डाउनलोड करेंगे, वो अगर कुछ भी प्रोडक्ट बाय करते हैं तो उसका आपको फर्स्ट थ्री ऑर्डर्स पे पच्चीस परसेंट आपको मिल जाता है। तो ये तो रेफ़र एंड अर्न प्रोग्राम है जो कि काफ़ी अच्छा है मीशो का। उसके साथ यहाँ पर चैलेंजेस भी रहते हैं, रिवॉर्ड्स रहते हैं जो अभी अवेलेबल नहीं है आपके लिए। आने वाले टाइम में जैसे ही आप इसके ऊपर वर्क करते हैं तो आपके लिए चैलेंजेस भी अवेलेबल रहते हैं जो आपको बेनिफिट देते हैं कि एक्स्ट्रा बेनिफिट देते हैं। जो भी मान लीजिए कि आपने कोई ऑर्डर प्लेस किया, ऑर्डर प्लेस करने के बाद आपको ये रहता है कि कोई भी, जैसे मान लीजिए कि आपने परसेंटेज आपको ट्वेंटी परसेंट मीशो देता है या फिर आप मार्जिन सेट करते हैं तो मार्जिन के अलावा भी आपको यहाँ पर कुछ पैसा दिया जाता है जो कि चैलेंजेस में रहता है। अब लॉटरी स्पिन्स हैं वो आपको मिल जाते हैं, अभी कोई भी अवेलेबल नहीं है, आपको धीरे धीरे ये भी मिलने शुरू हो जाएंगे और आपको इससे भी बेनिफिट मिलेगा कि कभी आपको फिफ्टी रुपीज़ मिल गए या फिर कभी हंड्रेड रुपीज़ मिल गए तो वो आपका एक्स्ट्रा डिस्काउंट हो जाता है, ठीक है। उसके साथ साथ एंटर रेफरल कोड, ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहता है दोस्तों। इसके अंदर आपने ये वाला कोड इंसर्ट करना है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये कोड बहुत ज़रूरी रहता है और इसको डालने के बाद हमें सबमिट पर क्लिक करना है और आपको get extra ten percent off on next order, यानी कि नेक्स्ट ऑर्डर पे अगर आप ये वाला कोड यूज़ करेंगे, मैंने राइट साइड में दे दिया है, इस कोड को आप ज़रूरी यूज़ करिए। इस कोड को जब आप यूज़ करेंगे तो आपको टेन परसेंट नेक्स्ट ऑर्डर पे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा ही मिलेगा, ये हंड्रेड परसेंट आपको मिलेगा। उसके साथ साथ मीशो क्रेडिट्स, ये आपके क्रेडिट्स होते हैं, ये क्रेडिट्स आपको आप जब ऑर्डर्स करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्डर्स करवाते हैं अपने फ्रेंड से या किसी से भी, तो वहाँ पर आपको मीशो क्रेडिट्स मिल जाते हैं, उनको आप अपने नेक्स्ट ऑर्डर में ऑर्डर करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। उसके साथ साथ हेल्प का ऑप्शन है, जहाँ से आपको कोई भी नीड चाहिए, कोई भी हेल्प चाहिए तो यहाँ पर आप हेल्प यहाँ से इन चीज़ों के बारे में पढ़ सकते हैं, उनकी आपको क्या क्या चीज़ें हैं, फेसबुक पर प्रोडक्ट कैसे शेयर करें, क्या आपका चार्ज लगता है, ये सारी चीज़ें जीएसटी रजिस्ट्रेशन की ज़रूरत है या नहीं, इन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पर बताया गया है। और बहुत सारे क्वेश्चंस के आपके यहाँ पर आंसर मिल जाएंगे। अगर वो भी नहीं मिलते हैं तो मैंने आपको कॉन्टैक्ट ऑप्शन बता ही दिया, सबसे ऊपर कॉल अस, इस नंबर पर आप कॉल करिए, call us at Zero eight zero six one seven double nine six double D zero. इस पर आप कॉल करके कोई भी आपको दिक्कत आती है आप वहाँ से पूछ सकते हैं। अब यहाँ पर बिजनेस लोगो का ऑप्शन रहता है, जो आपने बिजनेस लोगो यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर लोगो क्रिएटर के भी ऑप्शन रहते हैं। जैसे मान लीजिए कि मैं यहाँ पर कुछ भी बिजनेस नेम डाल देता हूँ, मैं अपना नाम ही डाल देता हूँ यहाँ पर, जनरेट पर क्लिक करता हूँ तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर लोगो के थ्रू यहाँ पर जनरेट हो जाते हैं। तो मैं यहाँ पे से यहाँ से कोई भी चूज़ कर सकता हूँ और यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करूँगा तो मेरा जो कंफर्म लोगो है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर कंफर्म हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से हम यहाँ पर लोगो भी क्रिएट कर सकते हैं। अब सेटिंग्स का ऑप्शन है, सेटिंग्स में हम इंक्लूड टेक्स्ट या फिर वाइल शेयरिंग, जब हम शेयर करते हैं प्रोडक्ट्स को तो हमारे प्रोडक्ट्स के साथ क्या रहेगा। जैसे मान लो कि मैं अपने फ्रेंड को कोई भी मीशो का प्रोडक्ट शेयर करता हूँ तो यहाँ पर include text as image while sharing, यानी कि जो मैं अगर मैं किसी को प्रोडक्ट शेयर कर रहा हूँ तो वहाँ पर मुझे क्या-क्या चाहिए, अपने फ्रेंड को हम क्या शेयर करना चाहते हैं, फ़ोटोज़ और उसके साथ हम टेक्स्ट भी चाहते हैं कि टेक्स्ट भी शेयर हो जाए, तो मैं इसको यहाँ पर ऑन कर दूंगा कि जो टेक्स्ट है वो भी शेयर हो जाए। तो दोनों को ऑन कर दीजिए। उसके बाद अब हम चलते हैं ऑर्डर्स पे कि हम कैसे हम ऑर्डर्स करेंगे। तो सबसे पहला ऑप्शन है, यहाँ पर इसको चूज़ करिए और यहाँ पर ये हमारे स्टेप बाय स्टेप दिखाए गए हैं कि कैसे क्या-क्या चीज़ें हैं और यहाँ पर हमें दिया भी गया है कि हमारे पास प्रोडक्ट्स की कलेक्शन भी दी गई है। अब सेकंड ऑप्शन रहता है हमारा कलेक्शन। इसके ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर आपको हर तरीके की कलेक्शन दिख जाती है। बहुत बड़ा यहाँ पर प्रोडक्ट्स हैं, बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट्स आपको मीशो के ऊपर मिल जाते हैं। उसके साथ थर्ड ऑप्शन रहता है ऑर्डर्स का। अभी आपने कोई भी ऑर्डर नहीं किया है तो यहाँ पर कोई भी ऑर्डर नहीं दिखा रहा है। अब हमारे पास ऑप्शन आ जाता है कम्युनिटी का, यहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हैं कम्युनिटी को। और अभी जो पॉपुलर कम्युनिटीज़ हैं, जो लोग हैं वो यहाँ पर यहाँ पर डाल रहे हैं अपनी फ़ोटोज़ वगैरह, तो आप भी इसको ज्वाइन कर सकते हैं और बहुत ही आसानी से इसके ऊपर आप कम्युनिटी ज्वाइन करके आप भी इस तरह से कलेक्शन वगैरह डाल सकते हैं। अब मैं आपको कलेक्शन के ऊपर ले चलता हूँ। मान लीजिए कि आप कोई भी प्रोडक्ट शेयर, शेयर करते हैं। मान लीजिए कि यहाँ पर मेन मैंने आपको बताया कि मीशो के ऊपर आपने मीशो के प्रोडक्ट को सेल करना है अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ शेयर करके। तो हमें क्या करना है, लेटेस्ट साड़ीज़ पर क्लिक कर लीजिए। मान लीजिए कि आप साड़ी बेचना चाहते हैं, ठीक है, तो ये इसमें से कोई भी साड़ी आपको जो भी पसंद आती है वो आप चूज़ कर लीजिए। मान लीजिए कि मैं ये साड़ी चूज़ कर लेता हूँ। चूज़ करने के बाद मैं क्या करता हूँ कि मैं अपने फ्रेंड को शेयर करना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, देखिए बट व्हाट्सएप का ऑप्शन आपके सामने नज़र आ रहा है शेयर नाउ में। शेयर नाउ में ये व्हाट्सएप का ऑप्शन है। अदर्स ऑप्शन ये रहता है कि अदर्स पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मैक्सिमम यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन रहते हैं, जो कि फेसबुक है, फेसबुक मैसेंजर है, इंस्टाग्राम है और मोर का भी ऑप्शन है। मोर पर क्लिक करके जितने भी ऑप्शंस हैं आप उनको भी यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस तरह से बहुत ही आसानी से यहाँ पर आप मल्टीपल ऑप्शंस के थ्रू यहाँ पर शेयर कर सकते हैं मीशो के प्रोडक्ट्स को। अब मान लीजिए कि मैं यहाँ पर प्रोडक्ट कोई भी प्रोडक्ट शेयर करता हूँ यहाँ पर व्हाट्सएप पे शेयर करता हूँ या फिर अदर्स पे शेयर करता हूँ। तो मैं एक बार एग्जांपल देके आपको दिखा देता हूँ कि मैं एक प्रोडक्ट इंस्टाग्राम पे शेयर करता हूँ। तो मैंने यहाँ पर गॉट it पर क्लिक किया, डाउनलोड्स हो गए प्रोडक्ट्स के, और मैं यहाँ पर एक नई पोस्ट अपने यहाँ पर इंस्टाग्राम पे डाल देता हूँ और ये मैंने पोस्ट यहाँ पर डाल दी। डालने के बाद अब मैं देखता हूँ कि मैंने ये पोस्ट मैं डाल चुका हूँ। अब ये जो पोस्ट है वो किस तरह से हमारे यहाँ पर आएगी वो मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैंने जो पोस्ट शेयर करी है, अब मान लो मैंने बैक कर दिया, अब मैं उस पोस्ट को कैसे ढूंढूंगा, यानी कि उस प्रोडक्ट को मैं कैसे ढूंढूंगा। तो मैं अकाउंट ऑप्शन में जाऊंगा, माई शेयर्ड कैटलॉग में जाऊंगा और मेरे सामने वही प्रोडक्ट आ गया जो मैंने शेयर किया था। अब मुझे क्या करना है, इस प्रोडक्ट को व्यू प्रोडक्ट करना है और व्यू प्रोडक्ट के बाद इस प्रोडक्ट के ऊपर क्लिक करना है और प्रोडक्ट पर क्लिक करने के बाद नीचे आपको राइट साइड में ऑप्शन आ रहा है ऐड टू कार्ट, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और फ्री साइज जो भी साइज है वो सिलेक्ट करेंगे, क्वांटिटी सिलेक्ट करेंगे कितना ऑर्डर करना है और कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। और step one, place a trial order, fetch, यहाँ पर कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन रहता है, पेटीएम का ऑप्शन है, wallet, debit card, credit card, उसके साथ नेट बैंकिंग का ऑप्शन है, यूपीआई का ऑप्शन और बहुत सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। अब यहाँ पर बात रहती है कि मान लीजिए मैंने कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन चूज़ किया, प्रोसीड पर क्लिक किया और यहाँ पर मेन सबसे जो चीज़ रहती है, आपको पता है प्रोडक्ट का प्राइस क्या था, 468। अब हमें कस्टमर को कितना प्राइस बताना है वो इंपॉर्टेंट रहता है कि जो हमें मीशो पे मिल रहा है 468 का, हमने कस्टमर को बोला 700 का, 700 का बोला तो हमारा जो मार्जिन है यानी कि जो हमें अर्निंग होगी वो रहती है दो सौ बत्तीस रुपये जो आपको नीचे दिखाई दे रही है। यानी कि आपने वो प्राइस यहाँ पर डालना है जो प्रोडक्ट का प्राइस है और प्लस आपका मार्जिन, यानी कि चार सौ अड़सठ प्लस दो सौ बत्तीस is equal to seven hundred. Seven hundred हमने डाला तो दो सौ बत्तीस रुपये हमारा मार्जिन यहाँ पे हमें मिलेगा। जैसे ही प्रोडक्ट डिलीवर होगा कस्टमर तक पहुंचेगा और ये जो अमाउंट है वो हमें मिलेगी। अब हम प्रोसीड पर क्लिक करेंगे और प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद हमें क्या करना है, कस्टमर से अपन उसका एड्रेस लेना है। ठीक है, कस्टमर से हमने एड्रेस लिया, सब कुछ डिटेल्स डालनी है अपने कस्टमर की और यहाँ पर your details यानी कि अपनी डिटेल्स डालनी है, अपना नाम डालना है, अपने बिजनेस का नाम आप यहाँ पर डाल सकते हैं लास्ट वाली डिटेल्स में और यहाँ पर स्टेट अपना सेलेक्ट करना है और सेव एंड एड्रेस कंटिन्यू पर क्लिक करना है और उसके बाद जो आपका है आपने ऑर्डर प्लेस कर देना है। ऑर्डर प्लेस होते ही कस्टमर पर प्रोडक्ट पहुंचेगा और वो प्रोडक्ट के ऊपर कोई मीशो लिखा नहीं होगा गाइज, क्योंकि ये आपका बिजनेस होगा, आपकी कोई आ, ये जो डील कर रहे हैं वो आप डील कर रहे हैं, मीशो डील नहीं कर रहा है। तो इस तरह से आप जितने चाहें उतने ऑर्डर्स यहाँ से करा सकते हैं, अपने फ्रेंड को शेयर कर सकते हैं, जितने चाहें उतने प्रोडक्ट्स यहाँ पर शेयर कीजिए। जितने भी प्रोडक्ट्स आप शेयर करेंगे वो माई शेयर्ड कैटलॉग ऑप्शन में आ जाएंगे। अभी एक शेयर किया है तो एक आ रहा है, जितने आप शेयर्स करेंगे वो यहाँ पर दिखाई देंगे। यहाँ पर आप माई शेयर्ड में जाएंगे, यहाँ पर प्रोडक्ट सिलेक्ट करेंगे और उसी तरह से सेम प्रोसेस जैसे मैंने आपको बताई वो प्रोसेस फॉलो करेंगे और उसके साथ साथ जितना मार्जिन आप सिलेक्ट करेंगे वो आपके बैंक अकाउंट में आ, आ जाएगा, जो बैंक अकाउंट आपने माई बैंक डिटेल्स में डाला होगा। तो इस तरह से गाइस बहुत ही आसानी से आप यहाँ पर मीशो के थ्रू अच्छा इनकम जनरेट कर सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ आपको क्या करना है, यहाँ पर प्रोडक्ट्स को शेयर करना है अपने कस्टमर के साथ और वहाँ पर प्रोडक्ट शेयर करेंगे, वो ऑर्डर्स देंगे और आपने उनका एड्रेस लेके प्रोडक्ट को यहाँ पर उनके शेयर भेज देना है। यानी कि जो प्रोडक्ट लेकर जाएगा वो मीशो वाले लेकर जाएंगे और कस्टमर तक प्रोडक्ट पहुंचाएंगे और प्रोडक्ट पहुंचने के बाद पेमेंट रिसीव करेंगे कस्टमर से और आपको जो आपकी पैसे हैं दो सौ बत्तीस रुपये वो आपके बैंक अकाउंट में मिल जाएंगे। तो इस तरह से दोस्तों आप मीशो ऐप का यूज़ कर सकते हैं।
आशा करता हूं दोस्तों आपको मीशो ऐप के बारे में पूरी जानकारी मिल गई होगी। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है मीशो ऐप को लेकर या किसी भी ऐप को लेकर तो नीचे कमेंट बॉक्स दिया गया है, उसमें जाकर आप पूछ सकते हैं। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को भी ज़रूर दबाइए, क्योंकि ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियोज़ आपके लाते रहेंगे और आपकी हेल्प करते रहेंगे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।